नमस्कार दोस्तों, मैं नीतीश स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप Bihar Corona Sahayata App की मदद से एक हज़ार रुपये की राशि प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप बिहार के आप निवासी हैं, अगर आप हमारे बिहारी भाई हैं और घर से बाहर फंसे हुए हैं किसी दूसरे राज्य में, तो आप कैसे एक हज़ार रुपये की सहायता राशि प्राप्त करेंगे, वो कंप्लीट प्रोसेस मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ टाइप करना है आपदा dot B I H dot N I C dot in. जो पहला लिंक आपको शो हो रहा है, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम बिहार सरकार की ऑफिशियल आपदा प्रबंधन विभाग के पेज पे हैं और आपको यहाँ पे दो लिंक दिख रहे होंगे, बिहार कोरोना तत्काल सहायता मोबाइल ऐप लिंक वन और टू। और ऐप को डाउनलोड करने से पहले और इस योजना का लाभ लेने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप एक बार यहाँ जो टर्म एंड कंडीशन दी गई है, एक जो Hindi में दी गई है, आप एक बार इसको ज़रूर पढ़ लेंगे, उसके बाद ही इसको डाउनलोड करके आगे प्रोसीड करेंगे। चूँकि मैंने ऐप को डाउनलोड किया हुआ है ताकि आप समय बच सके, तो मैं आपको सीधा ऐप को इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ जाता हूँ डाउनलोड में, मैंने ऐप डाउनलोड किया हुआ है, तो यहाँ हम डाउनलोड में आ गया और आप देख सकते हैं ये पहला मैंने करीब चौदह से पंद्रह एम बी का ये ऐप है और मैं इसको यहाँ से इंस्टॉल कर रहा हूँ। दोस्तों, ये बात याद रखिएगा कि ये ऐप आपको प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगा, इसलिए इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको आ, आपके फ़ोन को परमिशन में अलाउ करना होगा ताकि इस ऐप को वो फ़ोन पे इंस्टॉल हो सके। तो ऐप यहाँ पे इंस्टॉल हो रही है, हम थोड़ा वेट कर लेते हैं। ये देखिए, ये सारा कुछ मैं आपके सामने अभी लाइव कर रहा हूँ, ठीक है। ऐप इंस्टॉल हो गई है, मैं यहाँ से इसको ओपन कर लेता हूँ। ओके, सारे परमिशंस को आप अलाउ कर दीजिए और ये आप देख सकते हैं कि ऐप
ओपन हो गई है। यहाँ पे एक वीडियो भी दिया गया है जिसमें पूरी इन्फॉर्मेशन है, तो आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं। अब आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पंजीकरण या सुधार के लिए इस बटन को दबाएं। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और ये देखिए
सूचना में यहाँ लिखा हुआ है कि मैं बिहार का निवासी हूँ, मेरा बैंक खाता बिहार राज्य के ब्रांच में। आपका अकाउंट नंबर जो है वो बिहार में ही होना चाहिए। मान लीजिए अगर आप दिल्ली, गुजरात, मुंबई, सूरत कहीं भी रहते हैं, लेकिन जो पैसे डिपॉजिट होंगे वो आपके बिहार वाले अकाउंट में ही होंगे।
तो ये आपने देख लिया। वैसे लोग जो पंजीकरण नहीं करा पाए हैं वे पुनः अब प्रयास करें। तो ऐप को अपडेट भी किया गया है और ये याद रखिएगा कि फ़ोटो आपको क्लियर लेनी है। तो चलिए ठीक है, आप ये इंस्ट्रक्शन पढ़ लीजिएगा। मैं यहाँ पे ओके दबाता हूँ। ओके दबाने के बाद आप देखिए पंजीकरण के लिए इस बटन को दबाएं और यहाँ पे एक नोटिस है, आधार कार्ड, फ़ोटो और खाता संख्या में सुधार, सुधार करने, अपना स्टेटस देखने और वीडियो डालने के लिए इस बटन को दबाएं। तो खैर हमें अभी पंजीकरण करना है तो हम पंजीकरण बटन को दबाते हैं। अब आप देखिए गृह जिला का नाम, तो जैसे मैं दरभंगा से हूँ तो यहाँ मैं दरभंगा डालूँगा। तो आप सभी डिस्ट्रिक्ट के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, मैं यहाँ पे दरभंगा सेलेक्ट करता हूँ। प्रखंड का चयन करें तो जो आपका गृह प्रखंड है आप उसका चयन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको उसका चयन करना है। तो मैं यहाँ से अपने प्रखंड का चयन कर लेता हूँ। अब आप देखिए कि प्रखंड का चयन हो गया है। अब है गृह पंचायत का नाम, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और मैं दरभंगा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के अंदर आता हूँ, तो मैं इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब लाभार्थी का नाम आधार के अनुसार, तो आधार पे मेरा नाम नीतीश कुमार है। मैं ये अप्लाई नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं अपने होम टाउन में, मैं बस आपको बता रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे कंप्लीट प्रोसेस आपको नहीं बता पाऊँगा क्योंकि ये एक तरह से इलीगल हो जाएगा। और जाहिर सी बात है कि जिसको ज़रूरी है वही इसके लिए अप्लाई करें। तो मैं यहाँ पे अपना नाम डाला हूँ। नाम आपको इंग्लिश में ही डालना है और अपना आधार अपने साथ साथ रखिएगा, जन्म का साल। तो मैं यहाँ जन्म का साल डाल लेता हूँ। लाभार्थी का लिंक, तो लाभार्थी के लिंक में मैं पुरुष, और यहाँ पे पिता, अपने पिता का नाम, अगर आप महिला हैं, शादीशुदा महिला हैं तो अपने पति का नाम डाल सकती हैं और यहाँ पे लाभार्थी का आधार नंबर डालना है। तो यहाँ पे मैं ये कंप्लीट, ये प्रोसेस कंप्लीट कर लेता हूँ। अब आप देख सकते हैं यहाँ सत्यापित करें, क्षमा कीजिए यह मोबाइल ऐप बिहार के लोग जो बिहार के बाहर इस संकट के वजह से फंसे हुए हैं या उनकी सहायता के लिए। ओके, तो मुझे ये एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि यहाँ मेरा लोकेशन ये ऐप ऑटोमेटिकली ऑन कर देता है। आप देख सकते हैं मैंने अलाउ किया परमिशन के लिए, तो वो समझ रहा है इस लोकेशन को उन्होंने ट्रैक कर लिया और इसकी वजह से वो समझ रहे हैं कि मैं बिहार के अंदर ही हूँ, बिहार के स्टेट में हूँ। तो इसीलिए मैं आगे प्रोसीड नहीं कर पाऊँगा। बस आगे जैसे आप सत्यापित करें पे आगे जाएंगे तो वहाँ से आपको अपनी फ़ोटो और बैंक डिटेल वगैरह ऐड करने के लिए कहा जाएगा। तो आप इस प्रोसेस को पूरा करके जो एक हज़ार रुपये की सहायता राशि है वो आप पा सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी और कंप्लीट प्रोसेस के बारे में मैंने अपने ब्लॉग पोस्ट में भी लिखा हुआ है, तो मैं उसकी भी जानकारी इस वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप चाहें तो वहां से भी जाके इसको पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। धन्यवाद।